दोस्तों यार, अब से 10 या 15 दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि कुछ ऐसे YouTube चैनल हैं जो म्यूज़िक YouTube चैनल हैं जो अपने गाने बनाते हैं, अपने सॉन्ग्स बनाते हैं और बैकग्राउंड में मतलब अपनी तरफ से कुछ बोलते नहीं हैं और उनके चैनल Monetize नहीं होते। वहाँ पर कुछ ना कुछ लिखा हुआ आ जाता है, रीज़न या तो रीयूज़ कंटेंट करके लिखा हुआ आ जाता है या कुछ और ऑप्शन वहाँ पर लिखा हुआ आ जाता है। लेकिन दोस्तों मैं आपको यहाँ पर क्लियर आज फिर से कर देता हूँ कि अगर आप YouTube चैनल पर म्यूज़िक वीडियो अपलोड कर रहे हो और किसी से कोई बैकग्राउंड म्यूज़िक ले रहे हो या कोई गाना या कोई सॉन्ग ले रहे हो और वो उसको अपने वीडियो के अंदर अपलोड करके आप चैनल Monetize कराना चाहते हैं, तो दोस्तों फाइनली आपको मैं आज इस वीडियो में बता दूं कि उसका चैनल बिल्कुल भी Monetize नहीं होगा। क्योंकि प्रैक्टिकली मैंने एक वीडियो बनाई थी यहाँ पर अब से पंद्रह दिन पहले, उसके अंदर मैंने आपको सारी डिटेल बता दी थी कि अगर आप म्यूज़िक चैनल को अप्लाई करते हो मोनेटाइजेशन के लिए तो फाइनली आपका यूट्यूब चैनल कभी भी Monetize नहीं होगा। अब मैंने आपको रीजंस भी बताए थे, सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन समझाई थी कि किस किस वजह से नहीं होगा। या तो आपके YouTube चैनल को जब कैंसिल कर दिया जाता है, ज़्यादातर केसेस में देखा जाता है कि रीयूज़ कंटेंट करके ही बोला जाता है। अब आप इस कन्फ्यूजन में आ जाते होंगे कि म्यूज़िक जो है मैंने किसी और से लिया है और वो उसने अपने YouTube चैनल पर अपलोड नहीं किया है, या खुद से मैंने कोई गाना कोई म्यूज़िक तैयार किया है और वो भी मेरा ही है, ना ही मैंने किसी का कोई कॉपी किया है। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, फिर से आपको ध्यान रखनी है ये चीज़ दिमाग में। जैसे आप कोई म्यूज़िक तैयार करते हैं, कोई भी गाना तैयार करते हैं, उसको एडिट करने के साथ साथ आप एक चीज़ करते हैं, वो बहुत बड़ी गलती होती है। मैं आपको बता दूं करते क्या हैं आप। आप जब पूरा गाना वीडियो के एडिटर के लेयर में डाल देते हैं, मतलब जो उसका ऑडियो होता है उसके ऊपर आप एक थंबनेल जो तैयार करते हैं, सिर्फ एक थंबनेल, उसके अंदर आपने चाहे किसी लड़की का फोटो लगाया हो या अपना फोटो लगाया हो या कुछ भी आपने लगाया हो, तो उस ऑडियो की लेयर के ऊपर ठीक वीडियो में आप उसी एक वॉलपेपर को लॉन्ग प्रेस करके पूरा उस ऑडियो के साथ में सेट कर देते हैं। तो सबसे बड़ी गलती आप ये करते हैं। तो दोस्तों इस चीज़ को अवॉइड करें, ऐसा काम ना करें जो कि YouTube को लगे कि कंटेंट सारा आपका ही है लेकिन आपने किसी और का यूज़ किया है, तो वो आपके चैनल को बिल्कुल भी Monetize नहीं करेंगे। आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ फिर से। आप कोई भी म्यूज़िक बनाएं, कोई भी सॉन्ग बनाएं, कोई भी गाना बनाएं, वो आपका ही कंटेंट होता है। आप उसको अपने पास में रख के अपने साथ में जब अच्छी सी एडिटिंग करोगे तो उसको आप जब अपलोड करोगे अपने YouTube चैनल पर, तो आपका चैनल 101% Monetize भी होगा। अब आपको करना क्या है, मान लीजिए आपने एडिटर ओपन किया, उसके अंदर आपने ऑडियो उसके नीचे पूरी लेयर के अंदर डाल दिया। फिर आपको क्या करना है, आपको शुरू में या तो अपनी कोई क्रिएटिविटी दिखानी है, मतलब अपना वीडियो के अंदर आपको खुद बोलकर दिखाना है कि देखिए मैं यहाँ पर एक सॉन्ग दिखाने वाला हूँ, या आपको करना है कि आपको उस वीडियो के अंदर अपना कुछ डायलॉग बोलना है या कुछ भी ऐसा बोलना है जो YouTube को ये लगे ये कंटेंट आपका ही है, YouTube को डाउट ना हो, YouTube को शक ना हो, YouTube कंफ्यूजन में ना जाए कि ये कंटेंट आपका नहीं है। आपको प्रूफ करना पड़ेगा अपनी वीडियो के अंदर कि कंटेंट आपका है, क्योंकि अगर आप प्रूफ नहीं कर पाते हैं तो आप कितने वीडियोस डाल लीजिए, कितना चैनल ग्रो करा लीजिए, कितने भी वीडियोस को वायरल करा लीजिए, आपका चैनल कभी भी Monetize नहीं होगा। और फिर आपने ऑलरेडी अगर ऐसे कंटेंट डाल रखे हैं अपने चैनल पे और आप फिर इस तरीके से काम कर रहे हो जैसे कि मैं यहाँ पर आपको समझा रहा हूँ, तो तब भी उस कंडीशन में भी आपका चैनल बिल्कुल भी Monetize नहीं होगा।
क्योंकि दोस्तों जब भी YouTube एनालाइज करेगा, जब भी कोई भी एम्प्लॉयज़ आपके चैनल को चेक करेगा मोनेटाइजेशन ऑन करने के लिए, तो वो बैकग्राउंड वाली सारी पिछली वीडियो यानी जो पिछले रिकॉर्ड्स हैं आपके वीडियो के सारे चेक करेगा और फिर उसको लगेगा कि आपने ऑलरेडी रीयूज़ कंटेंट यहाँ पर अपलोड कर रखा है और अब आप अपने यूट्यूब चैनल पर ठीक तरह से काम कर रहे हैं। लेकिन वहाँ पर वो कंटेंट जब पड़े हुए होते हैं तो उनके रीज़न की वजह से भी आपके चैनल को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। आपको ये चीज़ ध्यान रखना है दोस्तों, अगर आप पहले से गलती कर रहे हैं और अब भी गलती कर रहे हैं तो फ्यूचर में ये गलती करना छोड़ दें। आप अपनी वीडियो के अंदर अपनी क्रिएटिविटी लाना शुरू कर दें और अपनी क्रिएटिविटी लाने के बाद में आपको जो पिछली वीडियोज़ हैं सारी वो डिलीट करनी पड़ेगी। और जब आप वीडियो डिलीट कर दोगे, आपके दिमाग में एक चीज़ और रहती है कि जो हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर वॉच टाइम जनरेट हुआ है उन वीडियो से जो हमने पिछली अपलोड कर रखी है, तो दोस्तों वो आपकी सारी वीडियो का वॉच टाइम भी हंड्रेड वन परसेंट डिलीट हो जाएगा। क्योंकि जो लोगों ने आपकी उन पुरानी वीडियोज़ को वॉच किया है ऑलरेडी आधा या पूरा या कितना भी जितना भी वॉच टाइम जनरेट हुआ है आपकी उन वीडियो से आपके यूट्यूब चैनल पर, तो फाइनली वो भी डिलीट हो जाना है। क्योंकि जब आपकी यूट्यूब पर वीडियो ही नहीं रहेगी तो उसका वॉच टाइम वहाँ पर कैसे रुक जाएगा। दोस्तों मान लीजिए आपने आपके यूट्यूब चैनल पर तीन हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट कर रखा है उन वीडियो से और आपने जो आगे नेक्स्ट टाइम में वीडियोस बनाई है उससे एक हज़ार घंटे आ गए हैं और टोटल चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट हो गया है, तो वो तीन हज़ार घंटे आपके हंड्रेड परसेंट डिलीट हो जाएंगे। तो आपको ऐसी वीडियो बनानी है, आपको ऐसी वैल्यूएबल वीडियो बनानी है जो आपके यूट्यूब चैनल के लिए सही रहे, टिकी रहे और उनका वॉच टाइम भी आपके यूट्यूब चैनल पर टिका रहेगा, कभी भी कम नहीं होगा, एक मिनट भी कम नहीं होगा। अगर आपका कंटेंट सही है और आपकी वीडियो को सही तरह से देखा जा रहा है, पसंद किया जा रहा है। और सबसे मैंने यहाँ पर रीज़न यही आ रहा है कि आप अपने चैनल पर जब काम करते हो तो सब यही चाहते हैं कि हम अपने चैनल का मोनेटाइजेशन इनेबल कराएं चार हज़ार घंटे करने के बाद और एक हज़ार सब्सक्राइबर्स ये भी कंप्लीट करने के बाद। तो दोस्तों आपको ये सब चीज़, ये क्राइटेरिया पूरा करने के बाद में मोनेटाइजेशन को अप्लाई कर सकते हैं अपनी वीडियोज़ के अंदर क्रिएटिविटी डालने के बाद में, अपनी वीडियो के अंदर प्रूफ करके कि आपका ही ये कंटेंट है, आपने ही इस कंटेंट के अंदर काम किया है और आप ही इसके ऑनर हैं यानी मालिक हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको सिंपली सारी चीज़ें समझा दी हैं कि किस तरह से आपको अपने यूट्यूब चैनल के अंदर अपनी क्रिएटिविटी को शो करना है और फाइनली अपने यूट्यूब चैनल को आप monetize करा सकते हैं और बहुत ज़्यादा अर्निंग भी कर सकते हैं। दोस्तों यूट्यूब पर चलने का बहुत लंबा लॉन्ग टाइम होता है, यूट्यूब के ऊपर काम करने का भी बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, बहुत समय लगता है। तो इसको फ्यूचर में बनाकर रखने के लिए भी आपको अपने चैनल के ऊपर क्रिएटिविटी लानी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी और अपने ही कंटेंट तैयार करने पड़ेंगे। दोस्तों I hope कि यहाँ पर आपको सभी कुछ समझ में आ गया होगा जो बातें मैंने यहाँ पर आपको समझाई हैं। दोस्तों बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यहाँ पर मैं हमेशा अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लेकर आता रहता हूँ। फिलहाल वीडियो में इतना ही। Take care and good bye.